जब तू जागा तभी सवेरा। बिहार के लोक शिक्षकों के लिए ये खास संदेश है। बिहार के लोक शिक्षकों से संबंधित मामला एलपीए नंबर 432 ऑफ 2024 पटना हाई कोर्ट में पेंडिंग है। और ये एलपीए का मामला उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण होने का बहुत सा कारण है। कारण ये है कि इस केस में बहुत मुश्किल से अथक प्रयास करने के बाद, बहुत से लोक शिक्षकों का सहयोग लेने के बाद एसपी ऑफिस समस्तीपुर से लेकर प्रधानमंत्री कार्यालय तक या अन्य स्रोतों से सबूत जुटाया गया। यही एक एलपीए ऐसा है जो सूर्य नारायण यादव बनाम बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के आधार पर लड़ा जा रहा है। इससे पहले जो भी पटना हाई कोर्ट में केस लड़ा गया उस केस का पैटर्न अलग था, लेकिन ये जो एलपीए है या सी डब्ल्यू जे सी बहत्तर इक्यासी ऑफ 2019 था, उसका पैटर्न अलग है। चूँकि इसमें जो मांग किया गया है कि आप जब हमारे विद्यालय को जब आपने पास कर दिया तो फिर आपने हमें क्यों फेल किया। सूर्य नारायण यादव बनाम बिहार इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड से ये एकदम हूबहू मिलता जुलता मामला है। तो बिहार के लोक शिक्षकों का जो समझ है, हकीकत यही है कि 2006 से लेकर 2024 तक बिहार के जो भी लोक शिक्षक थे जो पटना हाई कोर्ट में केस किए, उन्होंने दावा किया कि मैं ऐसा कर रहा हूँ, वैसा कर रहा हूँ। उनका दावा जो भी रहा हो, लेकिन हकीकत ये है कि उनको एक केस लेकर उन्होंने 2008 में पटना हाई कोर्ट में गए थे, 2012 में आदेश आ गया। फिर उसके बाद उस केस को उन्होंने डिसमिस कराया। डिसमिस कराने के बाद उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया जाना था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया नहीं जाके वो पिटिशनर बनाने के जाल में खुद भी फंसे, सबों को फंसाने लगे। और निष्कर्ष ये निकला कि लोक शिक्षकों के लिए जब भी कुछ कार्य किया जाता है तो लोक शिक्षकों में से ही कोई ना कोई आकर आगे बाधा उत्पन्न करते हैं और सहयोग करना पसंद नहीं करते हैं। मैं आपको ये सी डब्ल्यू जे सी बहत्तर इक्यासी ऑफ 2019 की बात कर रहा हूँ। इसमें जब आदेश आया, एल पी ए जब मैंने पटना हाई कोर्ट में फाइल किया, मैं लोक शिक्षकों के स्वभाव से भली भांति अवगत हो गया था। मैं आनन फानन में पटना हाई कोर्ट में जाके इंडिविजुअल केस मैंने फाइल कर दिया। बिहार के कुछ लोक शिक्षकों का मेरे पास कॉल आया कि मिराज जी आप इंडिविजुअल फाइल किए हैं, उसमें हम लोगों को भी रखिए। मैंने उनके बातों पर भरोसा किया और भरोसा करके मैंने क्या पाया, सर्वसम्मति से लोक शिक्षकों ने तय किया था कि सहयोग राशि के रूप में पचास रुपया हर महीने डोनेट करना है। अभी ऐसा है कि जिसका चूँकि ये केस सही दिशा में जा रहा था, एलपीए ये सही फाइल हुआ था इंडिविजुअल के रूप में। मेरा ऐसा सोच था कि एक एलपीए आगे लेकर भागेंगे, जो भी बचेंगे उनके लिए दूसरा एलपीए फाइल किया जाएगा। उनको यूनाइट करने के कारण सबों का वकालतनामा पर सीरियली साइन लेने के वजह से एक तो लेट हुआ, लेट होने के बाद लेट गाड़ी लेट होता जा रहा है। इसमें सर्वसम्मति से कुछ तय किया गया था कि इसमें कुछ आदेश सुप्रीम कोर्ट से लाया जाएगा और इसमें लगाया जाएगा। चूँकि जिस समय काउंटर एफिडेविट एलपीए में पटना हाई कोर्ट में फाइल हुआ था, बिहार के लोक शिक्षक आंधी तूफान के तरह मेरे पास कॉल करते थे जी सर जाके एलपीए का कॉपी रिसीव करिए। ऐसा हुआ कि आनन फानन में इसको रिसीव करना पड़ा। अब चूँकि ऐसा है कि अब जब इसमें जैसे सुप्रीम कोर्ट से जाके आदेश का कॉपी लाने का आवश्यकता है या अन्य चूँकि पटना में रहने का या इस कार्य को आगे बढ़ाने के या मेंशन करने का जो चैलेंज है, अब लोक शिक्षकों में जो जो उत्साह था, जो पानी का बुलबुला जिस प्रकार से था उसी प्रकार से साबित हुआ। अब क्या है कि रंजीत जी सुपौल, उन्होंने प्रयास किया बहुत से लोक शिक्षकों को यूनाइट करने का, खास करके इस एलपीए में जिनका नाम था उनको। क्या हुआ कि एलपीए क्या जी, एलपीए में जिनका नाम था वो अब अंडरग्राउंड हो गए। अब उनको किसी प्रकार से नाम उनका चढ़ गया, अब उनको किसी प्रकार का सहयोग करने से किसी प्रकार से कोई मतलब नहीं है। कमेंट आया सिवान से, क्या बहस हो रहा है। मैं आपसे कहता हूं कि एक मैं आपको स्पेशल एक कार्य मैं आपको सौंपना चाहता हूं, खास करके रंजीत जी सुपौल को, अमरेंद्र भैया सुपौल को। रंजीत जी आपसे निवेदन है कि ये लोक शिक्षकों का जो मामला है ये एक कलंक कथा है लोक शिक्षकों के लिए। ये आपके लिए, मेरे लिए, सभी लोक शिक्षकों के लिए एक कलंक है, कलंक रूपी है ये, ये कलंक है। इसलिए कलंक है कि ये मामला अभी तक पटना हाई कोर्ट से आगे नहीं बढ़ पाया, न तो इसमें कोई मैंडमस आदेश करा पाया। भले ही बिहार के लोक शिक्षक जो भी दावा कर लें, दावा करने के लिए स्वतंत्र हैं। कुछ लोक शिक्षक सहरसा से दावा किए, कुछ लोक शिक्षक मोतिहारी से दावा किए, नए चालक महोदय पटना से आए, कभी कोई मधुबनी से आए, कभी कोई किस रूप में आए, कभी कोई बाहुबली बन के आए, कभी कोई यानी कि रूप बदल बदल कर आए, मैं ऐसा करूँगा वैसा करूँगा।
निष्कर्ष क्या है आपके सामने है। और हकीकत ये है, सत्य ये है कि लोक शिक्षकों का मामला सबूत के वजह से कहिए या सही सूझबूझ के वजह से कहिए, सहयोग नहीं करने के वजह से कहिए, अधर में लटका रहा। अभी क्या है कि L P A चार सौ बत्तीस ऑफ दो हज़ार चौबीस पटना हाई कोर्ट में पेंडिंग है। सौभाग्य की बात है कि एल पी ए के रूप में ये एक्सेप्ट हो गया, इसका केस नंबर भी आ गया। अब इसमें क्या है, तेज़ी लाना है। एक तो अननेसेसरी लोक शिक्षक पहले कॉल करते थे, मैंने उनसे क्षमा कर दिया कि आप अननेसेसरी कॉल नहीं करें, उसमें चलिए लोक शिक्षक सफल हैं। अभी क्या है कि इस कार्य को तेज़ी में आगे बढ़ाना है। मैं इस चैनल के माध्यम से रंजीत जी, अमरिंदर भैया, मात्र दो आदमी को ही जिम्मेवारी देता हूं कि आप एक लिस्ट तैयार करें। आप मोबाइल के माध्यम से जो भी लोक शिक्षक मान के चलिए इसमें 106 थे, अब इक्यासी मान के चलिए जो सक्रिय हैं, उनका आप एक लिस्ट तैयार कर लीजिए। और लिस्ट में आप ये देखिए कि कितने लोक शिक्षक एक्टिव हैं। पचास रुपया जो सहयोग राशि देना था, कितने सहयोग राशि देने के लिए एक्टिव हैं, कितने इनएक्टिव हैं। जो लोक शिक्षक एक्टिव हैं उस पर टिक का आप निशान लगाइए, जो लोक शिक्षक इनएक्टिव हैं उनको आप क्रॉस का चिन्ह लगाइए। और क्या है कि आप मुझे रिपोर्ट दीजिए, आप चार से पाँच दिनों के अंदर आप रिपोर्ट दीजिए। मैं आपको जो भी लिस्ट है अगर कहेंगे तो उसका पीडीएफ मैं आपके व्हाट्सएप पर भेज दूंगा। जो लोग शिक्षक चाहे कोई भी हो, आप उसको साइड कर दीजिए। और पटना हाई कोर्ट में मैं क्या करूंगा, चूँकि इंडिविजुअल मैंने फाइल किया है, एक इंटरलोकेटोरी एप्लीकेशन बादकालीन जो एक आवेदन होता है उसको मैं फाइल करता हूं। जो एक्टिव है उसको रहने देना है, जो इनएक्टिव है उनको प्यार से साइड कर देना है। आप सिर्फ एक बार उनको फ़ोन पर कह दीजिए कि आपने बहुत सहयोग किया है, अब सहयोग का ज़रूरी नहीं है, आप अपना केस खुद इंडिविजुअल लड़ लीजिए। अब आपका हम लोगों को सहयोग करने का या सहयोग लेने का कोई इरादा नहीं है। चूँकि क्या है कि कबीरा खड़ा बाजार में मांगे सभी की खैर, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। कि वक्त का तकाजा है कि तूफान से जूझना होगा, कब तक फिरोगे किनारे किनारे। अब चूंकि क्या है, बाबू भैया कहने से, सहानुभूति लेने से अब काम नहीं चलेगा। ये लोक शिक्षाओं का जो कलंक है, इस कलंक को दूर करना है। और इसमें अगर मेंशनिंग होता है तो मेंशनिंग का कार्य आगे बढ़ाना है, और सुप्रीम कोर्ट से जो आदेश का कॉपी है उसको भी लाना है, या अन्य जो भी कार्य है जो भी है, अगर मान राशि रहता है तो किसी के भी माध्यम से सुप्रीम कोर्ट से मंगा लिया जाएगा। मैं भी जा सकता हूँ, आप भी जा सकते हो, कोई भी जाएगा, बशर्ते राशि होना चाहिए। तो अब चूँकि अमरिंदर भैया और रंजीत जी आपसे कहना है कि चूँकि आने वाले दिनों में जो भी लोक शिक्षक जुड़ेंगे ये उनके भविष्य के लिए खतरा है। मैंने जो सबों को वकालतनामा दिया, बहुत से लोक शिक्षक मैं नाम लेना पसंद नहीं करूँगा, वकालतनामा लेके भी फरार है और राशि भी लेके फरार है। तो ऐसे में कैसे काम चलेगा? अब ऐसे में क्या है कि हाँ जी का नौकरी ना जी का घर, जो इनएक्टिव है उनको छोड़ दीजिए और जो एक्टिव है उनको लीजिए, जो एक्टिव है उनका नाम रहेगा। मैं आपको जैसे फिल्मों में कहा जाता है कि कसम भवानी की कसम परवरदिगार की, मैं कसम भवानी की कसम परवर परवरदिगार की मैं कहता हूँ कि अब जो लोग शिक्षक इनएक्टिव रहना चाहते हैं, जिनका एलपीए में वकालतनामा में नाम है, उनको आप साइड कर दीजिए और जो एक्टिव है उनका एक लिस्ट तैयार कर लीजिए। अगर 10 लोक शिक्षक एक्टिव हैं हम 10 को लेकर आगे बढ़ेंगे, अगर 20 लोक शिक्षक एक्टिव हैं हम 20 को ही लेकर आगे बढ़ेंगे। अब चूंकि अब कोई बहाना उहाना नहीं चलेगा कि मेरे घर में शादी है, मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया, राम कहानी और जो भी है ये सब कहने से अब काम नहीं चलेगा। रंजीत जी थोड़ा आप जो है हार्डली लीजिए। आप जो भी लोक शिक्षक जुड़े हैं उनसे आप कड़े शब्दों में आप संदेश दे दीजिए कि आप हाँ या नो में जवाब दीजिए कि आप लोक शिक्षकों के साथ हैं। अगर आप सहयोग करते हैं तो साथ हैं, नहीं सहयोग करते हैं तो आप सरकार के साथ हैं, आप लोक शिक्षकों का विरोध कर रहे हैं। तो यही जो अभी तक मैंने जो फॉल्ट समझा, बिहार के बहुत से लोक शिक्षक सुरमा आए, मोतिहारी से सुरमा आए कि आज हो जाए नौकरी, वो भी उनकी भी मजबूरी नहीं थी, मजबूरी थी उन, उनके साथ भी लोक शिक्षकों ने दगा किया। दगा इसलिए किया कि सफलता का क्या मूल मंत्र होता है, काम में जुटे रहना। उन्होंने एक बार सहयोग राशि दे के पिटिशनर बन गए, फिर सहयोग राशि देने का उन्होंने कार्य नहीं किया। खैर जो भी हो, गलती जिसकी भी हो, अगर मेरी गलती अगर आप समझते हैं तो मैंने ये काम लेकर गलती किया, यही मेरी गलती है। अगर मैं ये काम नहीं लेता लोक शिक्षकों का, अगर प्रधानमंत्री ऑफिस से जूझ कर, Samastipur SP office, DM office से जूझ कर आपके लिए सबूत इकट्ठा नहीं करता, ज़मीन रजिस्ट्री का पेपर इकट्ठा नहीं किया, ये सब कार्य किया, यही मेरी गलती है आपके नज़र में। तो खैर जो भी हो, आप अपने घर, मैं अपने घर। रंजीत जी, आप विदाउट मुझे कॉल किए हुए आप एक लिस्ट बना लीजिए, दो चार दिनों के अंदर आप जो भी मुख्य मुख्य लोक शिक्षक हैं आप उनसे कांटेक्ट करेंगे। मुजफ्फरपुर में जो मुख्य लोक शिक्षक हैं उनसे आप कांटेक्ट कर लीजिए और उनसे आप रुझान मांगिए कि आपके यहाँ कितने आदमी एक्टिव रहेंगे। जो एक्टिव रहते हैं अच्छी बात है, जो इनएक्टिव है उनको छोड़ देना है।
और उसको क्या करेंगे, या तो मैं केस को विड्रॉ करूंगा, एलपीए को मैं फिर से फाइल कर दूंगा, नहीं होगा तो उसमें इंटरलोकेटोरी जो संभव होगा मैं फाइल करके जो इनएक्टिव है उनका नाम हटा दूंगा। और इस प्रकार से ये जो लोक शिक्षकों का कलंक कथा है इसको ख़त्म करना है। मुझे आशा उम्मीद है कि एलपीए में कुछ न कुछ अच्छा हो सकता है। बाय the way अगर यहाँ अच्छा नहीं होता है तो सुप्रीम कोर्ट है, हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। लेकिन अभी जो पटना हाई कोर्ट में एलपीए जो पेंडिंग है इसको किसी न किसी रूप में आगे बढ़ाना होगा, तभी ही कल्याण होगा। तो अब बिहार के लोक शिक्षकों से निवेदन है कि आप मेरे पास अननेसेसरी कॉल नहीं करेंगे। आपको रहना है या नहीं रहना है, अगर आप हमारे साथ हैं तो लोक शिक्षकों के आप सपोर्ट में हैं, अगर आप सहयोग नहीं करते हैं तो लोक शिक्षकों के विरोध में हैं। और आप रंजीत जी को आप उनसे सहयोग करके ग्रुप में रंजीत जी का नंबर है लेकर आप ये कर लीजिए, चाहे जो भी हो, हमारे बड़े भाई हो छोटे भाई हो, वो सहयोग करते हैं उनको रखिए, नहीं रखना है उनको साइड कर दीजिए। और इस प्रकार से लोक शिक्षकों का जो कलंक कथा है उसको दूर करिए। और जो भी नए लिस्ट में लोक शिक्षक जुड़ेंगे, आप चूँकि ये आगे बढ़ेगा, मेरा ऐसा सोच है कि इसी एलपीए में अगर आदेश अच्छा आ जाता है तो उनका जो भी लोक शिक्षक छूटे हुए हैं उनको हम लोग क्या करेंगे, पिटीशन तैयार करके इस आदेश का कॉपी, इसी एलपीए का आदेश अगर पॉजिटिव आता है चार सौ बत्तीस ऑफ दो हज़ार चौबीस, उसमें हम लगाएंगे, सीडब्ल्यूजेसी उनका फाइल होगा और इसी आधार पर उनका आदेश आ जाएगा, उनको कहीं जाने का ज़रूरत नहीं होगा। तो इसी आशा उम्मीद के साथ रंजीत जी, अमरिंदर भैया आपसे निवेदन है और रंजीत जी आपसे कहना है कि जैसे मुंगेर में है राजेंद्र राम जी, आप सिर्फ उन्हीं से कांटेक्ट कर लीजिए, सिर्फ उनसे पूछिए जो आपके यहाँ कितने आदमी सहयोग राशि पचास रुपया मंथली देने के लिए एक्टिव हैं। आप दो ही आदमी हैं, पांच आदमी हैं, उसका लिस्ट लीजिए, उसको टिक मारिए। उसके अलावा आप मुजफ्फरपुर में अरविंद जी हैं या अन्य जो भी हैं उनसे करके, संगीता बहन है, अशोक राम जी हैं या अन्य जो भी सक्रिय हैं उनसे आप लिस्ट एक ले लीजिए और उनको समझा दीजिए। कुछ नहीं, इस बार कुछ नहीं समझा जाएगा, चाहे गया से जो भी हैं, जो भी सहयोग राशि देना है, जो भी इसमें है सबको देना है। अगर वो नहीं देना चाहते हैं उनको साइड कर दीजिए। चूँकि कहा जाता है कि जितना का बउआ नहीं उतना का झुनझुन्ना। एक तो तीन महीने गर्मी में सबों को यूनाइट किया गया। प्रभाकर जी दरभंगा है, उनसे भी आप कांटेक्ट कर लीजिए। सबों को यूनाइट करने के बाद क्या हुआ, किसी तरह एलपीए फाइल किया गया। अब क्या है, उनके पास ये बहाना है वो बहाना है। तो और मैं समझता हूँ कि इसमें ज़्यादा समय एलपीए में नहीं लगने जा रहा है। और लोक शिक्षकों का ये जो केस है बहुत ही निर्णायक केस है। तो अंजाम जो भी हो, अंजाम का फिक्र नहीं करना है, हमें कर्म करना है और इस लोक शिक्षाओं का जो कलंक कथा है इसको अविलंब ख़त्म सबों को मिलके करना है। तो ये चैनल देखने के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूँ और इस चैनल के माध्यम से रंजीत जी यही आपसे निवेदन है कि आप चार दिनों के अंदर लिस्ट तैयार करिए, चाहे जो भी हो, चाहे किसी भी ब्लॉक का हो, किसी भी जिला का हो, आपका बात मानता है तो ठीक है, नहीं तो आप कह दीजिए जो अब हमसे नहीं संभलेगा। आप अपना केस खुद लड़ने के लिए स्वतंत्र है, आप लड़िए। आपने बहुत सहयोग किया, अब सहयोग का आपका जरूरी नहीं है। तो मैं कह रहा हूँ कम समझिएगा ज़्यादा। रंजीत जी आप चार दिनों के अंदर आप लिस्ट तैयार करके, अगर आपके पास अगर लिस्ट नहीं है तो आप क्या करिए, पीडीएफ में आपका आपको उसका बना के भेज दूंगा, आप सबसे कांटेक्ट कर लीजिए और जो भी राशि भेजेंगे इसी नंबर पर मेरा पे फ़ोन चलता है। अगर वो पचास रुपया पर महीना के हिसाब से भेजते हैं अच्छी बात है, नहीं भेजते हैं उनको क्या करना है कि उनके अब सहयोग का ज़रूरी नहीं है। ये चैनल आपको देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।